योगेश शर्मा जी जुड़ गए हैं, जो कि श्री Pukhraj Parashar से बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि नई ज़िम्मेदारी के बाद वो किस तरीके से अपनी पहली प्राथमिकता रखेंगे।
देखिए, Pukhraj Parashar के हम साथ हैं और पुखराज जी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेहद विश्वस्त माने जाते हैं। अगर Rajasthan में कोई सबसे निकट उनके नेताओं में माना जाता है तो टॉप थ्री अगर नेताओं की बात करें तो Pukhraj Parashar की उसमें गिनती होती है। और क्योंकि जिस तरह का उनको दायित्व दिया गया है जन अभाव अभियोग, ये सीधा मुख्यमंत्री कार्यालय से जुड़ा हुआ है।
जी।
इनकी रिपोर्टिंग सीधे मुख्यमंत्री को होगी और मुख्यमंत्री का जो ऑफिस है, सीएमओ जिसे कहते हैं हम, वहीं पर जन अभाव अभाव अभियोग के जो मुखिया है उनका कार्यालय होता है। और आपने देखा होगा वसुंधरा राजे के पहले शासनकाल में एस एन गुप्ता जन अभाव अभियोग के अध्यक्ष बनाए गए थे और किस तरह से राजनीतिक तौर पर वो पावरफुल थे, और इसलिए इस पद का महत्व अपने आप में बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। Pukhraj Parashar जी हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करेंगे।
जी।
हाँ पुखराज जी, वैसे तो राजनीतिक तौर पर आप लगातार ये सब चीज़ें देखते रहे, सीएम आपको जिम्मेदारियां देते रहे, अब आपको ऑफिशियली जिम्मेदारी दी गई है राजनीतिक नियुक्ति के नाते। संगठन महामंत्री आप रह चुके कांग्रेस पार्टी के, कई दायित्व आपने संभाले, इस दायित्व को किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मैं संगठन का आदमी हूँ और संगठन की सारी जिम्मेदारियों को निर्वहन मैंने किया है और आम कार्यकर्ता, मैं पिछली बार माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे अपना ओएसडी भी बनाया था और मैंने जन संगठन और सरकार के बीच में एक समन्वय का काम भी किया था। और मैं समझता हूँ कि मुझे अभी भी जो जिम्मेदारी दी गई है, मैं उसके लिए हाईकमान का, माननीय मुख्यमंत्री जी का, माननीय प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष हमारे डोटासरा जी का, उनका सबका मैं बहुत बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे एक छोटे से कार्यकर्ता को एक बड़ी जिम्मेदारी से नवाजा है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं जिस तरह की ये बोर्ड है, मुझे जो समिति है, उस समिति के माध्यम से मैं सरकार और कार्यकर्ता, संगठन, उनके बीच में एक कड़ी का काम करूँ और मैं समझता हूँ कि मैं उसमें सफल हूँ।
पुखराज जी, क्योंकि एक ऐसी वर्ग से आप आते हैं, मूल ओबीसी से कहा था, जहांगीर समाज से आपका ताल्लुक है, तो उस तबके को लेकर कांग्रेस पार्टी में ये तबका हमेशा ये कहा जाता है भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ाव, आपको लाके आगे क्या संदेश पूरे वर्ग के बीच दिया गया?
देखिए, मैं मैं समझता हूँ कि मैं जो वर्ग की आप बात करते हैं, मेरा सबसे बड़ा वर्ग कांग्रेस है और कांग्रेस पार्टी ने मुझे बहुत बड़ी जिम्मेदारी, मैं जिला कांग्रेस का अध्यक्ष रहा हूँ, मैं यूथ कांग्रेस का अध्यक्ष रहा हूँ, यहाँ संगठन में महासचिव भी रहा हूँ। तो मैं समझता हूँ कि मेरे जैसे कार्यकर्ता को बहुत ही पद भी दिए हैं, मैं उनका जिम्मेदारी से मैंने निर्वहन भी किया है। तो उसके लिए आ, मेरा सबसे वही है कि भी मैं कांग्रेस का सबसे पहले हूँ। मेरे लिए वर्ग और मैं वर्ग तो अब सरकार में जिस पद पे रहेंगे हम लोग और पद पे रहते हुए सभी वर्गों का काम करना है। हम छत्तीस कौम की कौम के लोगों को साथ लेके काम करेंगे और जो भी हमारे सामने समस्या आएगी सरकार तक पहुंचाने का उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे।
पुखराज जी, जैसा मैं जानता हूँ बहुत कम नेता हैं Rajasthan में जो कांग्रेस के उन तमाम कार्यकर्ताओं को शक्ल से जानते हैं, उनके नाम से जानते हैं, उनमें आपकी गिनती भी होती है। जो दूरस्थ का कार्यकर्ता है कांग्रेस पार्टी, पार्टी का, वो भी, उसको भी आप नाम से जानते हैं। ये जो जिम्मेदारी है ये उस कार्यकर्ता की पूरी उपयोगिता होगी, उस कार्यकर्ता को महत्व मिलेगा। जो बात हमेशा उठती रहती है कि जिन कार्यकर्ताओं ने खून पसीने से कांग्रेस की सरकार बनाई है उन कार्यकर्ताओं को तवज्जो मिलेगी।
मुझे लगता है कि आप जो कह रहे हैं वो उसी को देखते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे ये दायित्व सौंपा है, तो मैं समझता हूँ कि मैं उस पर कितना खरा उतरूंगा वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन मैं पूरा प्रयास करूंगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे अजय माकन साहब प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष जी ने जो जिम्मेदारी मुझे दी है, मैं उसमें कोशिश करूंगा कि हम जन जन तक पहुँचे, उनकी समस्याओं का समाधान करें और हम जल्दी से जल्दी इसकी एक रूपरेखा तैयार करेंगे और उसके बाद में आपसे विस्तार से मैं उस पर अपन चर्चा करूंगा।
अब और भी नियुक्तियां हुई हैं कई, आज हम देखा जाए तो, और सोशल इंजीनियरिंग भी हमें देखने को मिली, हर वर्ग को मौका मिला, विधायकों को मिला, कांग्रेस के निष्ठावान कार्यकर्ताओं को मौका मिला, लेकिन अभी भी कई कार्यकर्ता, कई नेता वंचित हैं। तो क्या माना जाए कि और भी कुछ इस तरह की राजनीतिक नियुक्तियों की सूचियाँ देखने को मिलेगी आने वाले समय में?
देखिए, ये तो नियुक्तियाँ प्रक्रियाएं सब चलती रहती है। जब तक कार्यकर्ता कोई संगठन में एडजस्ट होगा, कोई कहीं एडजस्ट होगा, इस तरह से कई तो प्रक्रियाएं चलती रहेगी और मैं समझता हूँ कि सारे लोग इसमें अपने अपने कोई संगठन में एडजस्ट हो जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। और भी नियुक्तियाँ तो होगी, कुछ पेंडिंग भी पड़ी हुई है, मैं समझता हूँ कि उनका भी जल्दी से जल्दी निस्तारण हो जाए।
पुखराज जी, मुख्यमंत्री गहलोत, क्योंकि एक कहा जाता है कि देर से कर भले फैसले होते हैं उनके, लेकिन दुरुस्त होते हैं, तो इस सूची को देखकर क्या कहेंगे?
देखिए, सूची में आ, मैं समझता हूँ कि सभी वर्गों को लिया गया है और सभी जो कार्यकर्ता कई लंबे समय से जो काम कर रहे थे आ, उनका समावेश किया है उसमें। आ, अब कार्यकर्ता तो लाखों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में होते हैं और हर आदमी एडजस्ट हो नहीं पाता, लेकिन मैं समझता हूँ कि उन उनका भी सम्मान रखा जाएगा। ऐसा माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा संगठन को महत्व देते हैं, हमेशा कार्यकर्ताओं की बात को महत्व देते हैं, तो मैं समझता हूँ कि सबका ध्यान रखा जाएगा।
आप उस बेल्ट से आते हैं, उस जिले से आते हैं जहाँ कांग्रेस का कोई विधायक नहीं जीता, सांचौर सुखराम जी, लेकिन जालोर, सिरोही और पाली ये बेल्ट बीते चुनाव में काफ़ी कांग्रेस के प्रदर्शन के हिसाब से कमज़ोर रहा, आपको वहाँ से मौका मिला है, तो क्या लगता है कि इस पूरे जो बेल्ट है जिसे हम गोड़वाड़ भी कहते हैं, मारवाड़ भी कहते हैं, क्या लगता है अब उसको भी प्रतिनिधित्व मिलेगा, उसको फ़ायदा मिलेगा?
निसंदेह मिलता है। सारे जिलों के मेरे ख्याल से सभी जिलों के लोगों को प्रतिनिधित्व तो मिला है और मैं समझता हूँ कि हम सब लोग मिलकर सारे जो बोर्ड के कॉरपोरेशन चेयरमैन बने हैं वो लोग संगठन मजबूती का काम करेंगे तो पार्टी भी मजबूत होगी और आने वाले समय में हम जितना लोगों के बीच में जाएंगे, लोगों की समस्या का समाधान करेंगे, उसका पार्टी को लाभ मिलेगा।
Pukhraj Parashar से हमारी बात हुई और बहुत ही महत्वपूर्ण जिम्मेदारी उनको मिली है। उस जिम्मेदारी को निभाने का जज्बा भी उनके शब्दों में हमें देखने को मिला है। आने वाले समय में हम ये कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के एक प्रमुख सारथी के तौर पर वो नज़र आने वाले हैं। कैमरा जर्नलिस्ट यश के साथ योगेश शर्मा, फर्स्ट इंडिया, जयपुर।